हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ बहुत ही अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई आप लोगों की बहुत अच्छे से चली होगी। आज जो है ERAWORLD में कुछ नया होने वाला है, जैसे कि आज जैसे पॉलिटी का सीरीज चल ही रहा है, डे वन डे टू हो गया है, प्लेलिस्ट में जाकर के आप उसे देख सकते हैं। आज से लेखपाल बैच के लिए जो है हमने ग्रामीण परिवेश का क्वेश्चन आंसर शुरू कर दिया है। ठीक है, आज से ग्रामीण परिवेश का क्वेश्चन आंसर पर डे आपको दस पंद्रह बीस जो भी जैसा भी होगा उस तरीके से टॉपिक वाइज क्वेश्चन आपको मिलते जाएंगे। आप उनकी खूब ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में प्रैक्टिस कीजिए। और दूसरी बात बता दूँ कि ये जो हमारा नंबर दिया गया है, ज़्यादा से ज़्यादा जो भी एडमिशन लेना चाहते हैं इस नंबर पर कॉल करके टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पे फ्री क्विज भी हो रही है, पेड क्विज भी जो है कल से यानी कि सात फरवरी से पेड क्विज भी शुरू कर दिया जाएगा जो है। और टेलीग्राम से अगर आप जुड़ेंगे तो इसका लाभ उठा पाएंगे। ठीक है, फ्री क्विज भी हो रही है, पेड क्विज भी हो रही है। तो इन दिए गए नंबरों पर आप संपर्क करके जो है हमारे जो है टीम के द्वारा फिर से हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ सकते हैं। ठीक है, आपको लिंक भेज दिया जाएगा। तो देखते हैं इसमें, जैसे कि हमारे कोर्स के बारे में बता दें थोड़ी सी जानकारी। जैसे ये हमारा वीडियो का कोर्स है, ये लेखपाल का है, बहुत ही मिनिमम प्राइस रखा गया है। ये मेंस के लिए है, ये प्री के लिए है। इनलाइटमेंट नामक कोर्स हमने जो है एक वीडियो बनाया है, इसके बारे में अगर जानकारी चाहते हैं जो पीसीएस वाले हैं वो इसको देख सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए इसके बारे में जरूर देखें। बहुत ही मिनिमम प्राइस रखा गया है, जितने ज़्यादा ज़्यादा लोग जुड़ेंगे हम लोगों को मोटिवेशन मिलेगा और हम लोग काम भी उसी हिसाब से करेंगे अच्छा से अच्छा। ठीक है, चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर के पहले क्वेश्चन पर। देखो, ग्रामीण विकास डे वन। ठीक, तो हमारा पहला क्वेश्चन है, इत्र शहर कौन सा है? कन्नौज, हरदोई, फर्रुखाबाद, सीतापुर। इत्र शहर कौन सा है? कन्नौज। कन्नौज में हमारे इत्र सबसे ज़्यादा बनाया जाता है। अच्छा, माचिस की तीली कहाँ बनाई जाती है? माचिस की तीली कहाँ बनाई जाती है? बरेली में। और दूसरी बात बता दें कि इसी तरीके से बीड़ी के लिए देखिएगा, कालीन कहाँ पे सबसे ज़्यादा बनाया जाता है उसके लिए देखिएगा। ठीक है, गुड़ सबसे ज़्यादा कहाँ पे पैदा होता है उसके लिए देखिएगा। ठीक है, तो एक एक चीज़ जो है, जैसे कि जो मैक्सिमम चीज़ें जो फेमस हैं, जैसे आगरा का पेठा फेमस है, संडीला का लड्डू फेमस है। ठीक, तो इसी तरीके से कुछ सारी चीज़ें जो है आप लोग ध्यान रखिएगा कि मतलब कुछ क्वेश्चन यूपी से रिलेटेड पूछा जा सकता है। तो जैसे आज मैंने इसका बता दिया इसका, धीरे धीरे और भी क्वेश्चन आपको मिलता जाएगा, लेकिन कुछ आप लोग भी जो अपनी तरफ से भी एफर्ट डालिए और खोजिए इसको। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, दूसरा क्वेश्चन है हमारा, बेतवा नहर का निर्माण कब हुआ है? उन्नीस सौ छः में, उन्नीस, अठारह सौ पचासी में, अठारह सौ अठहत्तर में, उन्नीस सौ बीस में। बेतवा नहर का निर्माण कब किया गया था? कब किया गया था? अठारह सौ पचासी में। अच्छा, बेतवा नहर है, एक हमारा जो है निचली गंगा नहर भी है, निचली गंगा नहर, इसका निर्माण कब किया गया था? अठारह सौ अठहत्तर में। और एक हमारा शारदा नहर है, शारदा नहर है, इसका निर्माण कब किया गया था? उन्नीस सौ अट्ठाईस में। ठीक है, याद रखिएगा, लिख लीजिएगा, नोट बना लीजिएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जैसे हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है, यूपी का अधिकतम एससी आबादी वाले जिला सोनभद्र, मिर्जापुर, सीतापुर, हरदोई। तो यूपी में सबसे ज़्यादा एससी आबादी वाला जिला कौन सा है? हमारा सीतापुर है। कौन सा जिला है हमारा? सीतापुर। सीतापुर में सबसे अधिक आबादी में क्या है? एससी निवास करती है। भारत की कुल जनसंख्या में उत्तर प्रदेश का जो परसेंटेज है वो सोलह दशमलव छः परसेंट है यूपी का एससी जनसंख्या यहाँ यूपी में निवास करती है। ठीक है, बागपत एक जिला है, बागपत, वहाँ पे सबसे कम एस सी हैं, ध्यान रखना, नोट करना, कम एस सी हैं, ठीक है। एक हमारा जो ये जिला है सोनभद्र के बारे में बता दें, सोनभद्र में सबसे ज़्यादा एस टी आबादी निवास करती है। कौन सी आबादी निवास करती है? एस टी आबादी निवास करती है, ठीक। नोट कर लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा, धीरे धीरे आप सब पूरा क्वेश्चन हो जाएगा। बीस बिस्वाह बराबर कितना होता है? एक बीघा, एक बटे दो बीघा, दो बीघा, तीन बीघा, कितना होता है? बीस बिस्वा बराबर एक बीघा होता है, ठीक है, ध्यान रखना इसके बारे में, ठीक है। थोड़ी बहुत और जानकारी अगर बता दें तो एक बीघा कितना हो जाएगा? एक बीघा हो जाएगा हमारा तीस पच्चीस वर्ग गज, ठीक, नोट कर लेना। एक गज बराबर कितना होता है? एक गज हमारा कितना होगा? तैंतीस इंच, ठीक। बीस बीस बराबर एक बीघा हो ही गया, एक बीघा बराबर तीस पच्चीस वर्ग गज, एक गज बराबर तैंतीस इंच। एक लाठा जैसे गांव में नापा जाता है ना, एक लाठा बराबर क्या होगा हमारा? एक लाठा हमारा कितना होगा? निन्यानवे इंच आठ फीट या, या आठ फीट, निन्यानवे इंच कह लो या आठ फीट तीन इंच, ठीक है। चलो नोट कर लीजिएगा इसको। पांचवा क्वेश्चन हम आते हैं। पांचवा क्वेश्चन हमारा क्या कहता है? पांचवा क्वेश्चन कहता है लेखपाल सेवा नियमावली उत्तर प्रदेश में कब, कब से लागू है? 2005 से, 2004 से, 2006 से, 2010 से। ये कब से लागू है? ये 2006 से लागू है। 1901 की धारा 23 के तहत जो है यह नियमावली बनाई गई है, ठीक। कपास उत्पादन में अग्रणी राज्य गुजरात, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, महाराष्ट्र। बहुत ही कंफ्यूजन करता है, गुजरात कभी-कभी पश्चिम बंगाल आ जाता है, कभी-कभी उड़ीसा महाराष्ट्र भी आगे आ जाते हैं, लेकिन गुजरात जो है कपास उत्पादन में इस समय सबसे अग्रणी राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सातवां क्वेश्चन हमारा क्या कहता है? प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कब से लागू है? 2001 से, 2000 से, 2003 से, 2004 से। ये कब से लागू है? 2000 से लागू है। और 2000 में हमारे तत्कालीन, तत्कालीन पीएम कौन थे? तत्कालीन पीएम उस समय अटल जी थे, अटल जी थे, और इन्हीं के द्वारा यह प्रधानमंत्री ग्राम, ग्राम सड़क योजना लागू की गई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मनरेगा कब अस्तित्व में आया? 2005 में, 2006 में, 2010 में, 2012 में। मनरेगा कब अस्तित्व में आया है भैया? सब 2005 में। हुआ क्या था कि एक जो अधिनियम लागू हुआ था वो लागू कब हुआ था? 7 सितंबर 2005 को, ठीक है। फिर यह अधिनियम तो लागू हो गया, मतलब लागू मतलब पारित हुआ, पारित हुआ, पारित हुआ 7 सितंबर 2005 को, लेकिन लागू कब हुआ? 2 फरवरी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, 2 फरवरी 2006 को। इसमें होता क्या है, 100 दिन का काम मिलता है और 5 किलोमीटर के रेंज में मिलेगा काम, ठीक है। ग्रामीण वासियों के लिए जो है एक अच्छा जो है अधिनियम आया था ये, जब भी लागू हुआ था तो काफ़ी लोगों को इसमें काम मिल जा रहा है, रोजगार मिल जा रहा है। जो अकुशल व्यक्ति हैं, कुशल व्यक्तियों के लिए नहीं, अकुशल व्यक्तियों के लिए ये है, और ग्रामीण इलाके के लिए।
नौवां क्वेश्चन है हमारा, सेब उत्पादन में अग्रणी राज्य जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश। सेब उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है हमारा? जम्मू कश्मीर है, ठीक है। वन लाइनर टाइप का क्वेश्चन है, नोट्स में डायरेक्ट लिखिएगा। रबड़ उत्पादन में अग्रणी राज्य कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। तो रबड़ सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है? केरल में होता है, ठीक है। कहाँ पे होता है? केरल में, ठीक। तो ये हमारे दस क्वेश्चन आज के लिए हैं और जैसा भी अगर आप लोगों को सही लगेगा कमेंट करके आप लोग बताइएगा कि इसी तरीके से सही है या फिर टॉपिक वाइज जो है एक एक थ्योरी बेस में पढ़ाएँ या फिर क्वेश्चन वाइज पढ़ाएँ। कमेंट करके आप लोग बताइए कि कैसा आप लोगों को सही लगेगा। बाकी पेड क्विज हमारी कल से शुरू है। ये जो हमारा नंबर नीचे दिख रहा है आप लोगों को, किसी भी नंबर पे आप संपर्क करके या व्हाट्सअप करके टेलीग्राम से जुड़ जाइए, ठीक है। और जो भी कोर्स लेना हो कोर्स ले लीजिए और फिर जो है पढ़ाई अच्छे से कीजिए क्योंकि अप्रैल में लगभग पेपर होने वाला है एकदम। और जुटे रहिए, लगे रहेंगे तभी होगा। अब जैसे ग्रामीण परिवेश शुरू हुआ, अब हिंदी भी शुरू हो जाएगी, ठीक है, हिंदी भी शुरू हो जाएगी, फिर जीएस आपका चलेगा, मैथ भी शुरू हो जाएगा। तो धीरे धीरे पहले आपका रिस्पांस देखा जा रहा है कि आप लोगों का रिस्पांस क्या है। जिस तरीके से आप लोग रिस्पांस करेंगे उस तरीके से हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे और काम करेंगे, ठीक है। ये दस क्वेश्चन कायदे से नोट्स बना लीजिएगा, लिख लीजिएगा, तो आप लोगों को बहुत फ़ायदा करेगा, ठीक। चलिए आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।